नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी का अपडेट शेयर करने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। कंटिन्यूसली इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स पाने के लिए चैनल के ऊपर बने रहिएगा। तो चलो देख लेते हैं कौन सा कौन सा कंपनी है इस वीडियो के अंदर। फर्स्ट जो कंपनी है जिसके बारे में चर्चा करूँ उसका नाम आप देखेंगे, उसका नाम है एस्ट्रॉल लिमिटेड। देखिए एस्ट्रॉल लिमिटेड आप सभी जानते हैं इंडिया के, अ, number one plastic pipe, अ, manufacturing company है, पीवीसी पाइप मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। मगर देखा जाए तो कंपनी आज नंबर वन पोजीशन में नहीं है। क्यों? क्योंकि इस सेक्टर में और एक बड़ा प्लेयर एंटर हो चुके हैं और वो नंबर वन पहुंच चुके हैं, जिसका नाम है सुप्रीम इंडस्ट्रीज। तो सुप्रीम इंडस्ट्रीज और एस्ट्रॉल, इस दोनों में अगर मैं, अ, कंपेयर करूं दोनों कंपनी से, तो दोनों में जो मार्केट कैप है उसमें डिफरेंस ज़्यादा नहीं है, उसमें डिफरेंस ज़्यादा नहीं है, दोनों का market cap same to same level के आसपास देखने को मिला। अभी एक चीज़ को मैं ध्यान से आपको बता दूं कि एस्ट्रॉल लिमिटेड जो है वो जिस तरीके से ग्रोथ कर रहा है, और इस बार कंपनी ने क्या किया, खुद के कर्जे को तो कम किया और भी ज़्यादा कम किया। वन परसेंट यहाँ पे डेप्थ, डेप्थ, सॉरी बेस, डाउन साइड डेप्थ दिख रहा है, इसका मतलब कर्जा इस साल और भी कम हुआ। तो कंपनी का कितना कर्जा कम हुआ आप देख सकते हैं। कंपनी का जो पहले कर्जा था उससे भी कंपनी का कर्जा इस बार कम हुआ, वो आपको यहाँ पे दिखेगा बैलेंस शीट में। तो पिछले साल में कर्जा कितना था, अट्ठानवे करोड़, और इस बार कर, कर्जा कितना बना, ना, सत्तासी करोड़। तो आप कहेंगे सर सितंबर क्वार्टर में तो फिर से कर्जा बढ़ गया, तो क्वार्टर में कर्जा बढ़ा ठीक है, आपको ईयर ऑफ ईयर बेसिस में परसेंटेज देखने को मिलेगा। तो कंपनीज के ऊपर जो ग्रोथ है वो आपको दो जगह पे दिखेगा, जैसे सी डब्ल्यू I P, खुद के बिजनेस के ऊपर इस बार कंपनी दो सौ करोड़ के आसपास पैसा लगा चुके हैं। तो बिजनेस का मतलब प्रोडक्ट प्रोसेसिंग में, सी डब्ल्यू I P का मतलब है कैपिटल वर्किंग इन प्रोसेस। तो कैपिटल वर्किंग इन प्रोसेस में इस जगह पे कंपनी अच्छा खासा पैसा लगा चुके हैं। तो इस चीज़ों को आपको समझना पड़ेगा। तो एज ए इन्वेस्टर, प्रमोटर से लेकर F S D S public, हर किसी के पास अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट आपको देखने को मिल गया। तो इसका मतलब कंपनी एक बेस्ट कंपनी है, क्योंकि कंपनी ने आपको धमाका रिटर्न भी दिया। अब दस साल में कितना, अड़तीस परसेंट रिटर्न, पाँच साल में कितना, उनतीस परसेंट, तीन साल में कितना, पच्चीस परसेंट, और एक साल में कितना, उन्नीस परसेंट। तो एक अलग लेवल का यहाँ पे ग्रोथेबल रिटर्न कंपनी दे चुके हैं। तो सोचिए कंपनी जिस तरीके से आपको रिटर्न जनरेट करके दिया, जिस तरीके से आपको परसेंटेज ऑफ रिटर्न दिया, और उसके साथ साथ सेल्स का ग्रोथ, प्रॉफिट का ग्रोथ, रिटर्न ऑफ इक्विटी, सब कुछ बेस्ट है। तो क्या कंपनी बेकार है? बिल्कुल नहीं ना। तो सब कुछ पॉइंट जब बेस्ट रहेगा तब उस कंपनी के ऊपर कुछ ट्रेड बन सकता है। तो फाइनली क्या कुछ ट्रेड बन रहा है, चलो मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। उससे पहले देखिए लास्ट कुछ फ्यू मंथ्स में म्यूचुअल फंड क्या किया वो देखना जरूरी है।
जैसे सितंबर में म्यूचुअल फंड ने बाई किया, अक्टूबर में बाई किया, नवंबर में बाई किया, दिसंबर में बाई किया, तो इसका मतलब हर मंथ में कंपनी के ऊपर बाइंग किया गया। तो एक बेस्ट बाइंग सिचुएशन देखने को मिला। अभी इसका चार्ट पैटर्न्स के बारे में चर्चा करूँ तो कंपनी के ऊपर क्या हुआ, इतने दिनों तक कंपनी के ऊपर क्या हुआ, एक कप बना और उसके बाद देखिए एक बार, दो बार, तीन बार हैंडल पैटर्न क्रिएट हुआ। फिर से मुझे लग रहा है एक बार हैंडल पैटर्न यहाँ पे क्रिएट होने वाला है। अभी देखिए एक यहाँ पे अपडेट भी देखिए, जैसे 200 डेज ईएमए को वो कंपनी क्या किया, ब्रेक डाउन किए। अभी ब्रेक डाउन तो किया मगर दो तरीके से यहाँ पे सिनेरियो बनेगा। पहले यहाँ पे स्ट्रांगली क्या है कंपनी के लिए एक सपोर्ट है, क्योंकि इस लेवल में आने के बाद ही बाउंस किया, इस लेवल में आने के बाद ही बाउंस किया, तो मुझे लग रहा है कि इस लेवल में आने के बाद ही बाउंस करेगा। अगर यहाँ इस लेवल के ऊपर यहाँ पे जो ग्रीन कैंडल बने और जो इस तरीके से देखिए हैमर जैसे कैंडल बने, जब भी कोई सपोर्ट में हैमर जैसे कैंडल बनता है तो हायर पॉसिबिलिटी है इसके ऊपर अगर कोई क्लोजिंग दे तो एक एंटी लेवल यहाँ पे बन सकता है। तो अगर इस लेवल में अगर मान लेता हूँ मैं इसके ऊपर एंटी लेता हूँ तो इस लेवल तक अगर आ, इसका टॉप लेवल तक अगर टारगेट देखूँ तो 11% के आसपास मुझे टारगेट मिल सकता है। तो इस इस तरीके से पैटर्न्स के ऊपर मैं छोटे-मोटे क्वांटिटी के साथ काम करता हूँ। अगर यहाँ पे फिर से एक बार हैंडल पैटर्न क्रिएट करके अगर ब्रेकआउट, यहाँ पे देखिए ब्रेकआउट तो हो चुके हैं, अगर इसके ऊपर ब्रेकआउट कंफर्मेशन कर दे तो एक बड़ा सा एंट्री लेने के लिए तैयार रहूँगा, क्योंकि यहाँ पे एक बहुत पहले से ही एक बिग कप पहले से ही बन चुके हैं। तो बिग कप बन चुके हैं, इस कप का साइज का अगर टारगेट बने तो अपर साइड में करीबन 33% के आसपास टारगेट बन सकता है। बाकी इस कंपनी के ऊपर आपके क्या राय है जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है एमटार टेक लिमिटेड। तो MTAR TECH लिमिटेड जो एक आ, देखा जाए तो इस कंपनी के जो ओनर है वो कौन है? आप अगर इन्वेस्टर को देखेंगे तो इस कंपनी के बहुत सारे प्रमोटर हैं जो इस कंपनी को आगे बढ़ाने के लिए बहुत ज़्यादा कोशिश भी कर रहे हैं। तो कितना ग्रोथ ग्रोथ हुआ एमटार टेक का वो देख लीजिए। सबसे पहले देखिए कंपनी का वैल्यूएशन। तो कंपनी के जो वैल्यूएशन है वो पी रेशियो में आप देखूँ तो एक टाइम पी रेशियो चला गया था 135 और आज पी रेशियो कितना है 70 के आसपास, मतलब 60 टू 70 के आसपास। तो एवरेज पी रेशियो निकल कर आ रहा है 72 और कंपनी का करंट पी रेशियो देखने को मिला है 65। इसका मतलब कंपनी अंडर वैल्यूड सिचुएशन में है। तो इंडस्ट्रीज पी रेशियो भी देखिए ज़्यादा है तो इसका मतलब अंडर वैल्यूड है। कंपनी का R O C R O best है, इनकम अच्छा खासा है, कर्जा भी ना के बराबर है और प्रमोटर के पास होल्डिंग्स भी है। हाँ, मैं बहुत बार बोल चुका हूँ, अगर प्रमोटर के पास प्लेजिंग 6.64% है, मतलब 6% से भी ज़्यादा प्लेजिंग प्रमोटर के पास है, तो एक बात को ध्यान रखना होगा कि कंपनी की जो प्लेजिंग है वो परसेंटेज वाइज जितना आ, मतलब ज़्यादा रहेंगे वो कंपनी के लिए खतरा बनेगा। तो मैं एक कैलकुलेशन करके चलता हूँ जो है पंद्रह परसेंट। पंद्रह परसेंट के नीचे कंपनी का प्लेजिंग होना चाहिए, मतलब यहाँ पे जो प्लेजिंग है ठीक ठाक है। अगर पन, ये पंद्रह परसेंट के अगर ऊपर चला जाता तो इस कंपनी से मैं दूर रहता। तो फिलहाल के लिए कंपनी का क्वार्टर रिजल्ट में क्या क्या हाल आप देख लीजिए। कंपनी सेल्स लगातार हर क्वार्टर्स में अच्छा खासा यहाँ पे बढ़ाता हुआ देखने को मिले, अलग लेवल का यहाँ पे ग्रोथ देखने को मिला है। एक्सपेंस को कंपनी कंट्रोल में रखे, उस बेसिस में नेट प्रॉफिट आपको यहाँ पे लगातार बढ़ता हुआ देखने को मिले, लगातार बढ़ता हुआ देखने को मिले। मतलब नेट प्रॉफिट जो है वो 14 करोड़ से 19 करोड़, 19 से 25 करोड़, उससे 21 करोड़, तो अलग लेवल का एक नेट प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोथ देखने को मिले है। तो एज ए बैलेंस शीट आप देखेंगे तो कंपनी का जो बोरिंग्स है वो लगातार बढ़ता बढ़ता हुआ देखने को मिले। उस बेसिस में कंपनी का जो बिजनेस है वो भी लगातार बढ़ता हुआ देखने को मिले। और खुद के बिजनेस के ऊपर कंपनी ने क्या किया, 70 करोड़ के आसपास ऑनगोइंग प्रोसेसिंग में पैसा लगाया। और कंपनी का खुद का ट्रेड जो रिसीव हुआ वो कितना, वो ट्रेड रिसीव हुआ 186 करोड़ के आसपास, जो पिछले बार 208 करोड़ के आसपास रिसीव हुआ था। तो देखा जाए तो कंपनी ठीक ठाक ही खुद को ग्रोथ कर रहा है, ठीक ठाक ही एक रेंज के हिसाब से सारे पॉइंट्स है। और एज ए इन्वेस्टर इसलिए देखिए इंस्टीट्यूशन ने क्या किया, होल्डिंग को दुगना कर दिया। जैसे एफ एस ने 4 से 8 कर दिया, डी एस के 28 था और वो भी अभी भी 24 है, 28 था 24 है, कोई बात नहीं, 4% बेचा, उस 4% एफ एस ने उठा लिया। तो पब्लिक के पास भी होल्डिंग्स है और प्रमोटर के पास भी होल्डिंग्स है। हर कोई व्यक्ति इस कंपनी के ऊपर कंटिन्यू किस लिए करना चाहता है, क्योंकि इस कंपनी डिफेंस सेक्टर के ऊपर काम करता है और डिफेंस सेक्टर के ऊपर लगातार लगातार गवर्नमेंट पुश कर रहा है, डिफेंस सेक्टर को बहुत बड़े से बड़े टेंडर दे रहा है। तो उस कारण की वजह से MTAR TECH को एक अच्छा खासा ग्रोथफुल बिजनेस मिला है, अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिला है। अभी इस कंपनी के लास्ट कुछ फ्यू मंथ्स का डेटा दिखा दूँ तो म्यूचुअल फंड ने कुछ पॉइंट ऑफ व्यू से सेल ऑफ किया, लगातार हर मंथ में कंपनी के ऊपर सेल ऑफ देखने को मिला। अभी देखिए, अभी मैं आपको चार्ट पैटर्न्स के बारे में चर्चा करूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे क्या बना, shoulder cum head cum shoulder बना। फाइनली यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ और मैंने आपको ये बताया कि ब्रेकआउट होने के बाद ब्रेकआउट कंफर्मेशन चाहिए, तो कंफर्मेशन हुआ, सॉरी कंफर्मेशन हुआ। उसके बाद देखिए एक रिट्रेसमेंट किया, उसके बाद देखिए धीरे धीरे करके ऊपर नहीं गया, नीचे अभी ट्रेड कर रहा है, जो बाइंग एंट्री है उससे नीचे ट्रेड कर रहा है। मगर एक चीज़ को ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे जो 200 डेज ई एम ए है, ये जो लाइन है इसके नीचे नहीं जा पा रहा है, तो इसका मतलब यहाँ से वो रिवर्सल करने का पॉसिबिलिटीज़ है। तो इसके नीचे अगर गए तो यहाँ पे एक कंपनी के एक नहीं दो दो इसका सपोर्ट बनेगा, पहला सपोर्ट यहाँ पे बनेगा, दूसरा सपोर्ट यहाँ पे बनेगा। तो इस तरीके से पैटर्न्स को फॉलो करके आगे बढ़ रहे हैं। अगर ऊपर तक इसका टारगेट मिले तो मैं थ्री सेवन डबल ज़ीरो इस लेवल तक टारगेट देने के लिए तैयार रहूँगा। तो बाकी आपके क्या राय है इस कंपनी के ऊपर, जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना।
नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है आईडीएफसी फर्स्ट बैंक। देखिए आईडीएफसी फर्स्ट बैंक बहुत दिनों तक इस कंपनी के ऊपर मैं इंतजार कर रहा था कि कंपनी के ऊपर एक अच्छा खासा ट्रेड बने, तो फाइनली इस कंपनी के ऊपर एक अच्छा खासा ट्रेड बना। और ट्रेड किस तरीके से बना, देखिए लंबा सा एक जर्नी दिखा। लंबा सा जर्नी मतलब आज का नहीं, 2017 से लेकर एक बिग जर्नी है, एक बड़ा सा कप बना, एक छोटा सा हैंडल बना और फाइनली यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ। और ब्रेकआउट कंफर्मेशन भी यहाँ पे हो चुके हैं। तो कंफर्मेशन होने के बाद देखिए कंपनी ने धीरे धीरे करके ऊपर गया, रिट्रेसमेंट किया, अभी इसी रेंज में कंपनी ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पे जो रेंज बन रहा है वो एक डाउन साइड रेंज बन रहा है। तो इस रेंज को अगर ब्रेकआउट करे तो एक मोमेंटम जर्नी मिल सकता है। जैसे मैं रेंज को आपको मार्किंग करके दे रहा हूँ, अब ध्यान दीजिएगा इस रेंज को कंपनी को क्या करना पड़ेगा, ब्रेकआउट करना पड़ेगा। इस रेंज को ब्रेकआउट करने के बाद ही एक मोमेंटम जर्नी देखने को मिल सकता है। तो हमेशा आपको इस चीज़ों को ध्यान रखना होगा। और इस तरीके से जब भी जब भी रेंज बने और धीरे धीरे करके ऊपर गए तो इसका मैं टारगेट लेके चल रहा हूँ 150 के आसपास। जो टारगेट निकल के आ रहा है करीबन परसेंटेज वाइज दिखा दूँ तो 78% के आसपास। तो इससे बढ़िया चीज़ और कुछ नहीं हो सकता। तो आपको कंपनीज के ऊपर फोकस रखिए, जब भी आपको लगे कि हाँ इस कंपनी के ऊपर काम करना चाहिए तो उस बेसिस में जरूर काम करिए, क्योंकि मेरे तरफ से कोई भी आपको सेल बाय का रिकमेंडेशन कभी भी नहीं मिलेगा, क्योंकि मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड पर्सन नहीं हूँ कि मैं आपको बाय सेल का रिकमेंडेशन करूँ। अगर आपको काम करना है तो आपके हिसाब से, आपके स्टडी के और रिसर्च के हिसाब से ही जरूर काम करना पड़ेगा। तो एज ए इस कंपनी के जो क्वार्टर रिजल्ट है जिसके बारे में मैं आपको चर्चा करूँ तो कंपनी का जो प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोथ है वो लगातार बढ़ता हुआ देखने को मिले। इसका मतलब कंपनी में एक अच्छा खासा जर्नी हो रहा है, उस बेसिस में कंपनी भागने के लिए तैयार भी जरूर रहेंगे। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है विप्रो। देखिए विप्रो बहुत दिनों के बाद एक अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया, एक बिग करेक्शन के बाद कंपनी रिकवरी भी की और इसीलिए कंपनी अच्छा खासा रिजल्ट भी पब्लिश किया। रिजल्ट के मामले में बात करूँ तो कंपनी की जो प्रॉफिटेबिलिटी है पिछले क्वार्टर्स को कंपनी बीट कर पाए और इस प्रॉफिट अच्छा आने के कारण कंपनी के ऊपर क्या हुआ, एक अच्छा खासा DIVIDEND अनाउंसमेंट कंपनी कर चुके हैं। ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी कंपनी एक रुपया करके DIVIDEND देने वाले हैं और एक रुपये का मतलब एक अच्छा खासा कंपनी के ऊपर DIVIDEND मिलना, क्योंकि इस कंपनी DIVIDEND देने का बादशाह है, कंटिन्यूसली DIVIDEND देता रहता है। तो इस कंपनी के ऊपर आप स्टडी करिए, उसके बाद काम करिए। तो ये था कुछ कंपनीज का अपडेट। वीडियो में अगर जानकारी अच्छा मिले तो प्लीज़ लाइक करना, दोस्तों के साथ भी शेयर करना और चैनल को भी सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।